वाकिंग वांडर के सभी दर्शकों का स्वागत है हमारी वीडियो श्रिंखला एक्स्प्लोरिंग लदाख में लदाख भारत के उत्तर मिस्थित एक शीत मरुस्तल और सबसे दूर दराज इलाकों में से एक है लदाख को दे लेंड ओफ हाई पासिस भी कहा जाता है लदाख में सिर्फ भारत ही नहीं बलकि पूरे दुनिया के सबसे उंचे पहाड़ी दर्रे स्थित हैं और इन सभी पहाडी दर्रों में सबसे उपर नाम आता है खारदूंगला दर्रे का और खारदूंगला दर्रे के सफर पर आज इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे इस खुबसूरत सफर को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब बटन जरूर प्रेस करें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाएं खारदूंगला पास या जिसे लोकली खारदूंगला कहा जाता है ये Union Territory of Ladakh के लेह डिस्टिक्ट में लोकेटिड है खारदूंगला पास का सफर शुरू होता है लेह टाउन से और लेह टाउन पहुंचने के लिए हमारे पास दो रास्तों के आप्शन्स अवेलेबल हैं या फिर हम श्रीनगर कारगिल वाली साइड से आ सकते हैं या फिर हम मनाली वाली साइड से आ सकते हैं लेह टाउन से खारदूंगला पास का डिस्टेंस लगबग 40 किलो मेटर है और इस सफर को शुरू करते ही जैसे ही हम चड़ाई चरना शुरू करते हैं हमें लेह टाउन के बहुत ही खुबसूरत नजारे इस रास्ते से देखने को मिलते हैं। लेह टाउन से खारदुंगला पास का डिस्टेंस है तो सिर्फ 40 किलोमेटर ही। मगर इस छोटे से 40 किलोमेटर के सफर में हमें लगबग 6500 फीट की ऐलिवेशन क्लाइम देखने को मिलती है। और हम पहुँच जाते हैं लगबग 18000 फीट की ऐलिवेशन पर लोकेटेड खारदुंगला पास में। खारदुंगला पास के रोड को वन अफ ता मोस्ट हाइस मोटरेबल रोड्स आफ तो वर्ल भी कहा जाता है। और ये सफर बहुत ही रोमांच और कुद्रत की खुबसूर्ती से भरा हुआ एक सफर है जिसे हम सभी को अपनी लाइफ में एक ना एक बार जरूर ट्राए करना चाहिए। अगर आप भी कभी खारदुंगला पास विजिट करने का प्लैन करें तो एक चीज जरूर ध्यान रखें। अगर आपके पास लदाख के अलावा किसी और स्टेट की कमर्शिल या फिर रेंटिट गाड़ी या टू विलर है तो हो सकता है आपको खारदुंगला पास ना जाने दिया जाए। उस केस में आपको सिर्फ अपनी पर्सनल गाड़ी या फिर लदाख से रेंट की हुई बाइक या फिर टेक्सी ही खारदुंगला पास जाने के लिए पर्मिशन मिलेगी। तो लगबग डेड़ से दो गंटे के इस बहुत ही खुबसूरत सफर के बाद हम पहुँच जाते हैं वन अफ दे मोस्ट हाइस मोटरेबल पासीज इन दे वरल्ड खारदुंगला पास में। लगबग 18,000 फीट की एलिवेशन पर लोकेटिड खारदुंगला पास इसको मेंटेन करता है हमारा बहुत ही ब्रेव बॉर्डर रोड्स और खारदुंगला पास में आप जब भी आएं तो आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि यहाँ पर आपको 15 से 20 मिनिट से ज़ादा नहीं रुकना है क्योंकि इतने हाइट पर होने की वज़ह से यहाँ पर ऑक्सिजन की कमी होती है और इसकी वज़ह से आपको हाई उल्टिट्यूट सिक्नेस का खत्रा भी हो सकता है इतनी ज़ादा एलिवेशन पर होने की वज़ह से खारदूंगला पास साल के आधे से भी ज़ादा महीनों में बर्फ से ढखा रहता है और आप साल के चाहे किसी भी महीने में खारदूंगला पास आएं आपको यहाँ पर सनोफॉल देखने को मिल सकती है इसलिए आप जब भी यहाँ पर आएं तो अपने साथ में वुलन क्लोथ ज़रूर कैरी करें खारदूंगला से दिखने वाली बहुत ही बड़ी बड़ी पहाडियां और उससे भी ज़्यादा खुबसूरत नजारे को आप दुगना कर सकते हैं यहाँ पर लोकेटिड कैफे की चाय और मेगी का मज़ा लेकर तो यह थी बहुत ही खुबसूरत लोकेशन और टॉप अफ दो वर्ल्ड खारदूंगला पास तो इसी के साथ हमारी वीडियो का भी एंड होता है उमीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें साथ ही इस चैनल को सबस्क्राइब करना भी न भूलें